Hey guys, welcome to my YouTube channel. तो यार मैं हूं ShashwatTiwari एंड आज हम लोग इस प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज में नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करने वाले हैं which is minimum swaps and K together. तो ये गीक्स फॉर गीक्स से एक प्रॉब्लम है एंड जिन लोगों ने अभी तक प्रॉब्लम सॉल्विंग की सीरीज नहीं देखी, ऊपर आई बटन पे कहीं आ रहा होगा, आप जाके उसे चेकआउट कर सकते हो। तो यार बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले समझते हैं कि Problem Statement क्या है। तो ये कह रहा है कि आपको एक एरे गिवन होगा एंड एक वैल्यू के गिवन होगी। आपको यहाँ पर जो एरे है इसमें ऐसा कुछ करना है कि जो भी elements less than equal to K हैं वो एक साथ आ जाए, ठीक है। बट कंस्ट्रेंट ये है कि जो आप स्वैपिंग करोगे वो मिनिमम होनी चाहिए। मतलब कहने का मतलब क्या है, अब यहाँ पर कितने ऐसे एलिमेंट्स हैं जो के से छोटे हैं, एक आपका टू है, एक आपका वन है, एक आपका थ्री है, ठीक है। तो आपको इन तीनों एलिमेंट्स को इकट्ठा लिखना है, एक साथ लिखना है। ऑर्डर मैटर नहीं करता, स्वैप्स मैटर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इन दोनों को स्वैप कर दूं तो two one three six five, ठीक है। तो ये तीन साथ में आ गए। यही तीन एलिमेंट है ना less than equal to K के, के मेरा थ्री है इस केस में, तो ये आंसर हो गया। तो यहाँ पर स्वैप हो गया हमारा वन। ऑल्टरनेट क्या हो सकता था, आ, मैं वन को यहाँ लेके आता, टू को यहाँ लेके आता, that means five six two one three, ठीक है। अगेन क्या हुआ, ये तीन एलिमेंट साथ आ गए, this is second swap. So यहाँ पर हुआ क्या यार, यहाँ पर एक स्वैप है, यहाँ पे दो स्वैप है। आपका आंसर क्या होना चाहिए, मिनिमम नंबर ऑफ स्वैप्स, यानी वन होना चाहिए आंसर, ठीक है। तो यार अब इस क्वेश्चन को करें कैसे, तो आप लोग दो मिनट वीडियो पॉज करो, थोड़ा सोचो कैसे करते हैं एंड then मैं बताता हूँ। मीन टाइम में इसे साफ कर लेता हूँ। ओके यार, तो आई होप आप लोगों ने सोचा होगा इसके बारे में थोड़ा बहुत एंड कुछ समझ आया होगा कि यहाँ पे क्या करना है। तो हम इस Problem Statement को अगर देखें ध्यान से तो हमारा क्वेश्चन बस इतना सही है कि इस एरे में हमें ऐसे एलिमेंट्स इकट्ठा ऐसे एलिमेंट्स चाहिए, एक साथ ऐसे एलिमेंट्स चाहिए जो पर्टिकुलर कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं, ठीक है। मतलब हमें ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स जो कि टुगेदर है उन्हें फाइंड करना है, एक तरह से मैं ऐसे कह सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर विंडो यूज़ हो सकती है, ठीक है। स्लाइडिंग विंडो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी यार जब भी आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आए कि आपको कुछ पर्टिकुलर एलिमेंट्स हैं जो एक साथ होने चाहिए एंड कुछ कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हो, तो वहाँ पर हम स्लाइडिंग विंडो ट्राई कर सकते हैं। एंड इस क्वेश्चन में स्लाइडिंग विंडो ट्राई हो सकता है, ठीक है। क्यों हो सकता है, कैसे हो सकता है, वो सब अभी देखते हैं। तो सबसे पहली बात यार, विंडो की साइज़ क्या होगी। अब ये बताओ, अगर आपको मैं पहले से बता दूं कि यार यहाँ पे तीन एलिमेंट है जिन्हें एक साथ रखना है, तो आपका काम हो गया। यार आपको एक कंटेनर है उसमें चॉकलेट्स रखनी है। अगर मैं आपसे कह दूं कि भाई मेरे पास तीन चॉकलेट है, तो आपके कंटेनर का साइज़ क्या होगा, इतना होगा ना कि मिनिमम तीन चॉकलेट आ जाए एंड एग्जैक्टली साइज़ का ही बनाएंगे यहाँ पे। तो हम वहाँ यही काम करने वाले हैं। हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम फाइंड कर लेते हैं कितने एलिमेंट्स हमारे फेवर में हैं। फेवर मतलब less than equal to K है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फेवरेबल, ठीक है। तो हम इसे इटरेट करते हैं, ये मेरा फेवरेबल है, ये फेवरेबल है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये है, तो मेरे तीन एलिमेंट जो हैं वो फेवरेबल है, ठीक है। तो ये हो गए मेरे फेवरेबल, यानी दिस इज, इसे मैं कह सकता हूँ ये मेरी क्या हो गई, विंडो साइज हो गई। मैं कहता हूँ कि ये भाई मेरी क्या हो गई, विंडो साइज हो गई, ठीक है। अब हम इसे स्लाइड करेंगे, ठीक है, मतलब विंडो की साइज़ अगर मैं इनिशियली बताऊँ तो ये हो गई, ठीक है। अब हमें पता करना है सेकेंड चीज़। देखो अब विंडो में, स्लाइडिंग विंडो में हमारा कॉन्सेप्ट क्या होता है, अगर ये, ये विंडो मेरी फिक्स साइज़ की, ठीक है, मैं इसकी साइज़ बढ़ा घटा नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि तीन ही एलिमेंट्स तो हैं, तो साइज़ बढ़ाने से कोई फ़ायदा है नहीं है। तो हम यहाँ क्या करते हैं, एक बंदे को इन लेते हैं, एक बंदे को आउट करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि प्रेजेंटली हमारी क्या सिचुएशन है। तो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक फाइंड कर लूँ कि मेरे नॉन फेवरेबल एलिमेंट्स कितने हैं, ठीक है। नॉन फेवरेबल मतलब क्या हो गया, greater than three, less than equal to three मतलब favourable and greater than three मतलब नॉन फेवरेबल। तो टू वन फाइव में बस एक ही ऐसा एलिमेंट है, ठीक है। मतलब प्रेजेंटली मेरी जो विंडो है वो इन पहले तीन एलिमेंट्स की है, इसमें तीन मतलब मेरी जो नॉन फेवरेबल है वो एक है, यानी फेवरेबल दो हो गए। अब यार बात करते हैं कि इस क्वेश्चन में नॉन फेवरेबल क्यों देखना है। देखो आपको क्या चाहिए, Minimum Swaps चाहिए। जितने नॉन फेवरेबल एलिमेंट होंगे इस पर्टिकुलर विंडो में उतने ही तो स्वैप्स रिक्वायर्ड होंगे, समझ रहे हो बात को। देखो मैं अपने मिन को यानी रिजल्ट को मैं कहता हूँ आर ई एस रिजल्ट है, उसे इनिशियलाइज करता हूँ इस नॉन फेवरेबल से, यानी यहाँ पे कर देता हूँ वन, ठीक है। मैंने अब क्या कहा, मैंने कहा भाई इनिशियली मेरे पास टू वन फाइव, ठीक है, ये तीन एलिमेंट थे जिसमें नॉन फेवरेबल एक था, यानी इस विंडो में एक ही एलिमेंट कल्प्रेट है। अब देखो यहाँ पे विंडो साइज का कितना अच्छा फ़र्क पड़ रहा है। आपको पता था कि तीन ही एलिमेंट आने हैं तो आपने विंडो की साइज़ तीन ही रखी, तो अब आपने चेक किया कि भाई इस पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या कितने एलिमेंट साथ में, तो दो तो पहले से ही हैं। अब आपको पता चल गया मुझे एक लाना है, ठीक है। सपोज करते हैं पाँच छः एलिमेंट होते तो हमारी विंडो की साइज़ फाइव सिक्स होती है, एलिमेंट्स ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा होते हैं उस समय। तो हम वहाँ पे क्या चेक करते हैं, हम कहते हैं कि अच्छा दो ही साथ हैं, अब मुझे तीन को और साथ लेके आना है, ठीक है। तो हम विंडो की साइज़ बढ़ाते रहते हैं, मतलब हम पता करते कि भाई क्या ऐसा कोई पॉइंट ऑफ टाइम है जहाँ पे ये सारे एलिमेंट और ज़्यादा पास में हैं, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम कहते हैं भाई ठीक है ये चीज़ हो गई, मैं यहाँ से कहता हूँ कि ये मेरी विंडो की स्टार्ट है, ये मेरी विंडो की एंड है। अब हम यहाँ से रिक्रूट करेंगे एंड निकालेंगे, ठीक है। तो अब यार एक चीज़ ध्यान रखो, अगर मैं इस विंडो को यहाँ पे करता हूँ, दैट मीन्स अगर मैं ट्राई करता हूँ सिक्स को रिक्रूट करने का, तो सिक्स क्या है, मेरा नॉन फेवरेबल में कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो सिक्स क्या है, हाँ बिल्कुल कर रहा है, सिक्स थ्री से बड़ा है, यानी वो नॉन फेवरेबल टर्म हम अपेंड कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा One plus one that means two, non favourable अब टू हो गए, ठीक है। अब मुझे इस विंडो की साइज़ को छोटा करना है क्योंकि एलिमेंट्स कितने फेवरेबल, थ्री, तो मुझे अब टू को हटाना पड़ेगा। क्यों टू को हटा रहा हूँ? क्योंकि यार ये देखो मेरी विंडो ये है, तो मैं इधर ऐड कर रहा हूँ, इधर सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं बीच में तो कुछ चेंज ही नहीं कर सकता, वरना फिर वो ग्रुप ऑफ एलिमेंट साथ कैसे रहेंगे, समझ में आई? तो अब हम इस टू को देखते हैं कि क्या इसको हटाने से कुछ फ़र्क पड़ रहा है। तो टू यार मेरा टू नॉन फेवरेबल नहीं है, यानी नॉन फेवरेबल में टू के आने या जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो मैं अपनी विंडो की स्टार्ट यहाँ कर दूंगा एंड इसे एक्सक्लूड कर दूंगा। तो अब मेरी विंडो की साइज़ हो गई ये, ठीक है। वन है स्टार्ट पे, सिक्स है एंड पे, एंड मेरी नॉन फेवरेबल की टू है। यार ये चीज़ समझ में आई ना कि टू एक्सक्लूड करने पे नॉन फेवरेबल क्यों नहीं चेंज हुआ, क्योंकि यार देखो मैंने आपसे कहा यहाँ पे हम पॉपुलेशन रेशियो की बात नहीं कर रहे, मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक घर में तीन लड़के और तीन लड़कियाँ रहती हैं, अगर तीन लड़के चले गए तो लड़कियाँ तो तीन ही रहेंगी ना, रेशियो में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सेम काम यहाँ पर है कि भाई फेवरेबल बंदा आए या जाए हमें उससे फ़र्क ही नहीं है, हमें किससे फ़र्क है कि हमारी विंडो में कितने नॉन फेवरेबल हैं, क्योंकि हमें उतने ही बंदे तो बाहर से बुलाने पड़ेंगे। तो सेम काम यहाँ पर, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, वापस से चेक करते हैं, तो मेरी जो नॉन फेवरेबल है वो टू है अभी, ठीक है, इस विंडो पे टू है, टू एंड वन में मिनिमम क्या है, वन ही है, तो मेरा आंसर अपडेट नहीं होगा, सेम रहेगा। अब इसे बढ़ाते हैं तो मैं थ्री को रिक्रूट करता हूँ एंड इस वन को एक्सक्लूड करता हूँ, ठीक है। तो अब विंडो की साइज़ इतनी हो गई फाइव सिक्स थ्री। थ्री के आने से क्या हुआ, अब देखो three is less than equal to three, condition satisfied है, यानी ये इंसान फेवरेबल है, मतलब ये यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं करने वाला है। अब मैंने वन को छोड़ा, वन क्या था, वन भी फेवरेबल था, मतलब यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। That means five six three वाली विंडो में भी दो नॉन फेवरेबल हैं, आप देख भी सकते हो, ये एक फाइव है एक सिक्स है, ये दोनों नॉन फेवरेबल है ना, मतलब ग्रेटर देन थ्री है, एंड एक थ्री मेरा इकलौता है जो कि less than equal to three है, तो ये कंडीशन सारी सेटिस्फाइड हो रही है। दैट मीन्स मेरा रिजल्ट अब वन एंड टू में फिर से क्या रह जाएगा, वन। जैसे ही आप एंड आपका जो विंडो है आप बढ़ाओगे, आप देखोगे एलिमेंट ख़त्म हो गए एंड ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, हमने विंडो क्यों ली यहाँ पे, विंडो इसलिए ली क्योंकि हमें पता था भाई कि तीन ही एलिमेंट हैं। देखो हमने पहले कैलकुलेट कर ली कि कितने फेवरेबल एलिमेंट्स हैं, तो निकल के आए थ्री। अब यानी मेरी विंडो की साइज़ हो गई थ्री। मैं थ्री थ्री एलिमेंट्स चेक करते जा रहा हूँ, मैं चेक कर रहा हूँ हर उस ग्रुप में जहाँ पे थ्री एलिमेंट्स हैं, ऐसे कितने एलिमेंट हैं जिनको स्वैप किया जा सकता है, उन्हीं को मैंने कहा नॉन फेवरेबल। तो जितने कम एलिमेंट को मैं स्वैप करूँगा उतना वही मेरा आंसर हो जाएगा। तो मैंने रिजल्ट से यही मैच किया बार बार कि भाई नॉन फेवरेबल बड़ा है, सॉरी छोटा है, या फिर रिजल्ट जो करंट रिजल्ट था वो छोटा है।
तो यहाँ पे फॉर्चुनेटली हमें पहले ही विंडो में आंसर मिल गया। टू वन फाइव में टू एंड वन मेरे दो फेवरेबल थे, वन एक फाइव एक लौता मेरा नॉन फेवरेबल था। तो Minimum Swaps इस केस में क्या हो गया, वन। एंड यही हमने वहाँ आंसर में भी देखा था। ठीक है, तो आई होप ये सोल्यूशन समझ आ गई होगी आपको। अब चलिए इसे कोड करके देख लेते हैं।
ओके, तो मेरे क्वेश्चन में देख लिया हमने क्या करना था। तो यहाँ पर मैं पहले क्या करता हूँ, सबसे पहले दो वेरिएबल बना लेता हूँ, एक हो जाएगा मेरे फेवरेबल, एक हो जाएगा मेरा नॉन फेवरेबल। ठीक है, तो मुझे कैलकुलेट क्या करना है, तो मुझे पहले कैलकुलेट करना है मेरी window size which is nothing but number of favourable elements. तो मैं क्या करूँगा, सिंपली कह दूँगा कि जो भी number less than equal to K है, ठीक है, के मेरा वेरिएबल यहाँ पे गिवन है ऑलरेडी, जो भी है हम क्या करेंगे, फेवरेबल प्लस प्लस। अब मुझे विंडो साइज़ मिल गई इस लूप के बाहर आते ही, यानी अब मुझे क्या पता करना है कि इस विंडो में कितने नॉन फेवरेबल एलिमेंट्स हैं। ठीक है, तो नॉन फेवरेबल एलिमेंट्स मैं कैसे चेक करूँगा इसी विंडो के अंदर, सिंपल है, मैं स्टार्टिंग से लेकर के फेवरेबल तक लूप चला दूंगा एंड वहाँ पर हम देखेंगे जो भी एलिमेंट ग्रेटर देन के है वो नॉन फेवरेबल प्लस प्लस कर देंगे। ठीक है, जितनी बार भी मिले उतनी बार नॉन फेवरेबल प्लस प्लस। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आ गया। अब हमें क्या क्या पता चल गया, विंडो साइज़ पता चल गई, उस विंडो के अंदर कितने नॉन फेवरेबल एलिमेंट्स हैं वो पता चल गया। अब मुझे क्या करना है, मुझे अब दो वेरिएबल बनाने, एल एंड आर। एल मेरा बेसिकली विंडो की स्टार्टिंग है, आर मेरी विंडो की एंड है। विंडो की एंड को हम कैसे डिनोट करेंगे, फेवरेबल माइनस वन। यार यहाँ पर रिजल्ट मैंने integer dot max underscore value good practice के लिए लिखा है, आप इसे इनिशियलाइज कर सकते थे नॉन फेवरेबल से भी, it doesn't make a difference, आपका आंसर फिर भी वही आने वाला है। ठीक है, एंड ये थोड़ी सी हम मतलब ऐसे कर लेते हैं कि मान लेते हैं कि हमें रिजल्ट जो हम कैलकुलेट कर रहे थे वो नहीं हो पाता, यानी इन केस एक ही एलिमेंट होता है। ठीक है, तो उस केस में आप क्या स्वैप करोगे, तो वहाँ पर हम क्या कर देते कि अगर result equal equal integer dot max है, मतलब हमारा लॉजिक रन ही नहीं किया, तो आंसर दे दो ज़ीरो, अदरवाइज जो भी हम कैलकुलेट कर रहे हैं। कैलकुलेट क्या करेंगे, तो मिनिमम होना चाहिए किसका, रिजल्ट एंड नॉन फेवरेबल का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले ही नॉन फेवरेबल हो जाएगा, तो अगर आप इसे इनिशियलाइज भी करते हो तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, सिंपली आर को इंक्लूड करना है, तो मैंने आर प्लस प्लस किया एंड यहाँ पर यार ऑब्वियसली चेक ज़रूर करना कि यार इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड ना हो जाए, इसके लिए R is less than N, that should be a favourable condition. अब हम चेक करेंगे कि अगर जो वैल्यू हम इंक्लूड कर रहे हैं वो ग्रेटर देन के है, दैट मीन्स वो नॉन फेवरेबल में कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो non favourable plus plus. And अगर जो वैल्यू जा रही है वो भी आ, मतलब नॉन फेवरेबल है, तो क्या कहेंगे, non favourable minus minus and L को एक्सक्लूड कर देंगे। तो यार मैं इसे कंपाइल कराता हूँ, आई होप ये कोड अब चल जाना चाहिए। ठीक है, तो यार ये थी आज की वीडियो, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना एंड कमेंट्स में बताना कि ये वीडियो कैसी लगी एंड नेक्स्ट आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हो। तो बस यही था आज की वीडियो में, एंड चलो ये भी सक्सेसफुली रन हो गया है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।